बारह घंटे में संन्यास, 24 घंटे में U-Turn. जी हाँ, सही सुना आपने। Retirement जो है अब cricket में मजाक बन के रह गया है। पहले आप अनाउंस कर दीजिए कि मैं जो है संन्यास ले रहा हूं, उसके अगले दिन आप फिर ये बात बोल दीजिए कि मैं संन्यास नहीं ले रहा हूं। मतलब यहां पर आप देखें तो बहुत ही ज्यादा मजाक बन चुका है भाई, ये हो क्या रहा है। अभी हाल ही में आप जानते हैं बांग्लादेश के कप्तान tamim iqbal ने यहाँ Retirement अनाउंस कर दी थी। उन्होंने कहा कि अब मैं संन्यास ले रहा हूँ ओडीआई cricket से भी और मुझे अब जो है अपनी टीम के लिए cricket नहीं खेलना है। लेकिन अब जो है उन्होंने फिर से एक प्रेस रिलीज करा है जहां पर उन्होंने ये बात कही है कि मैं अभी अपनी टीम को अकेला छोड़ के नहीं जाऊंगा, मैं ओडीआई खेलूंगा, कंटिन्यू करूंगा इसको अभी। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो 6 जुलाई को यहाँ पर उन्होंने अनाउंसमेंट करी थी और काफी भावुक हो गए थे, वो रो भी रहे थे जब वो अनाउंस कर रहे थे कि मैं Retirement ले रहा हूं। लेकिन अब जो है यहां पर उन्होंने बोल दिया है कि मैं नहीं लेने वाला Retirement. खबरों के मुताबिक ये बात आ रही है कि बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री है Sheikh Hasina, उनके साथ उनकी बातचीत हुई है। जैसी उन्होंने प्रेस रिलीज करी थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी, उसके बाद वो प्रधानमंत्री से मिले और प्रधानमंत्री ने उनको काफी समझाया, क्योंकि bangladesh cricket बोर्ड में अभी कप्तानी को लेकर काफी ड्रामा चल रहा है। तो उस वजह से जो है वो चाहती हैं कि कहीं ना कहीं अभी tamim iqbal बांग्लादेश को लीड करे। उनका ये भी कहना है कि अभी World CUP आने वाला है और वो चाहते नहीं कि World CUP से पहले आप कम से कम ये टीम छोड़कर जाएं। World CUP के बाद अगर आपको Retirement लेनी हो तो वो आपका कॉल है, वो आपकी इच्छा है, लेकिन हो सके तो World CUP में अपनी टीम को लीड करें। और कहीं ना कहीं उनकी सलाह को माना गया और यहाँ पर tamim iqbal ने U-Turn ले लिया है और उन्होंने बोल दिया कि मैं अभी Retirement नहीं लेने वाला। तो बांग्लादेश की कप्तानी पर जो क्वेश्चन मार्क था उसको फिर से फुल स्टॉप बना दिया गया है tamim iqbal के द्वारा। राजस्थान रॉयल्स ने भी tamim iqbal की Retirement का काफी मजाक बनाया है। हाल ही में उन्होंने एक पिक्चर पोस्ट करी जहां पर उन्होंने लिखा था fastest things in the world, और वहां पर अगर आप देखें तो चौथी पिक्चर जो थी वो tamim iqbal की थी। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो इसके बाद जो है अब tamim iqbal भी ट्रोल होने वाले हैं, ऐसा लगता है। काफी पूर्व क्रिकेटर और काफी पूर्व सेलेक्टर्स उनको ट्रोल करने वाले, उनकी निंदा करने वाले इस बात पे कि आप जो है संन्यास को लेकर ऐसे मजाक नहीं बना सकते। और अब देखना पड़ेगा कि क्या tamim iqbal का World CUp में कैसा प्रदर्शन रहता है, कैसे वो टीम को लीड करते हैं और क्या बांग्लादेश World CUp में कुछ कारनामा करके दिखाएगी। कमेंट्स में बताएं आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।